सवाल नंबर नौ, पांच बर्तनों में से प्रत्येक में पचास बीज पानी में डुबोकर अंकुरन के लिए छोड़ दिए गए। पच्चीस दिनों के बाद प्रत्येक बर्तन में अंकुरित बीजों को गिनकर नीचे की सारणी जैसा लिख लिया गया है। देखिए बर्तन बर्तन टोटल पाँच गो था, ठीक है, तो पाँच गो बर्तन यहाँ पे लिख दिया है। और क्या किया कि सभी बर्तन में यानी कि पांचों बर्तन में पचास पचास बीज पानी में डाल के छोड़ दिया था अंकुरन होने के लिए। और पच्चीस दिन के बाद देखा तो पता चला कि पहला बर्तन में बयालीस बीज है जो अंकुरन हुआ है, ठीक है। अंकुरन कहने का मतलब जो चना वना जो हम लोग खाते हैं, जो पानी में उसको छोड़ते हैं तो देखते हैं अंकुर जाता है, तो उसी को कहता है अंकुरित बीज, ठीक है। तो पहला जो बर्तन है उसमें बयालीस बीज है जो अंकुरित हो गया था, आठ नहीं हुआ था, तो आठ को हटा दिया, बाकी लिखा बयालीस। दूसरे बर्तन में पैंतालीस बीज है जो अंकुरित है, तीसरे बर्तन में चालीस है, चौथे में उनचालीस है और पाँचवें बर्तन में अड़तालीस है। इसमें सिर्फ दो ही बीज है जो अंकुरित नहीं हुआ था, ठीक है। तो इस तरह से आपको सारणी दिया हुआ है। कहता है कि एक बर्तन यादृच्छा चुना गया। देखिए ये पांच बर्तन में से एक बर्तन को चुन लिया जाता है, देख करके नहीं। यादृच्छा का मतलब होता है कि आपके आँख पे पट्टी बांध दिया गया है और कहता है कि एक बर्तन को चुनिए, तो आप ये पांचों में से किसी एक को चुन सकते हैं, ठीक है। तो ए इसमें कहता है कि चालीस से अधिक बीज अंकुरित होने की क्या प्रायिकता है। तो देखिए इस सवाल को हम सॉल्व करते हैं। सवाल नंबर नौ, सबसे पहले यहाँ लिखेंगे कुल संभावित परिणामों की संख्या, परिणामों की संख्या, ठीक है, यानी कि नंबर ऑफ एस। देखिए पांच बर्तन हैं, first second third fourth fifth, ठीक है, ये पांच बर्तन है। तो लड़का जो यादृच्छा चुन रहा है बर्तन को, तो क्या करेगा, पांचों में से किसी एक को भी वो उठा सकता है, ठीक है, यानी कि वो प्रयास पांच बार करेगा। तो नंबर ऑफ एस टोटल कितना है, पाँच है। सवाल नंबर ए, इसमें कहता है कि चालीस से अधिक बीज अंकुरित होने की क्या प्रायिकता है, यानी आपको प्रायिकता निकालना है जिसमें चालीस से अधिक बीज अंकुरित हो। तो देखिए यहाँ लिखेंगे कि माना ई बराबर एक बर्तन में चालीस से अधिक बीज अंकुरित होने की घटना, होने की घटना। ई क्या है, तो एक बर्तन है जिसमें चालीस से अधिक बीज अंकुरित होने की घटना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए नंबर ऑफ ई निकालते हैं, तो यहाँ देखिए 40 से, पहला बर्तन में देखिए 40 से अधिक बीज अंकुरित है, यानी कि फर्स्ट बर्तन हो जाएगा। फिर दूसरा बर्तन देखिए इसमें भी 40 से अधिक है बीज अंकुरित, तो इसको भी यहाँ पे जोड़ लेंगे। फिर तीसरा बर्तन, इसमें 40 से बीज अंकुरित है, कहता है यहाँ पे कि 40 से अधिक बीज होना चाहिए, तो इसमें 40 है, 40 से अधिक नहीं है तो इसको छोड़ देंगे, इसको नहीं लिखेंगे। चौथा देखिए इस बर्तन में 39 बीज अंकुरित है जो कि 40 से अधिक नहीं है, तो इसको भी नहीं लिखेंगे। पाँचवा 48, देखिए इसमें 48 बीज अंकुरित है पाँचवा बर्तन में जो कि 40 से अधिक है, तो पाँचवा यहाँ लिखा जाएगा। यानी कि नंबर ऑफ ई जो है ये 3 है। देखिए प्रायिकता निकालनी है ई की। ई क्या है, किसकी प्रायिकता हम निकाल रहे हैं, तो एक बर्तन में 40 से अधिक बीज अंकुरित होने की प्रायिकता हम निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा नंबर ऑफ ई बटा number of S. Number of E 3 है और नंबर ऑफ एस 5 है, तो इसकी प्रायिकता 3/5 होगी। अब सवाल नंबर बी, बी में देखिए कहता है 49 बीज अंकुरित होने की क्या प्रायिकता है। तो सबसे पहले मान लेंगे कि माना ई बराबर एक बर्तन में 49 बीज अंकुरित होने की घटना, यानी कि हम एक ऐसे बर्तन का चुनाव करेंगे जिसमें 49 बीज अंकुरित हो, ठीक है। तो यहाँ देखिए नंबर ऑफ ई निकालते हैं। तो इस डाटा को देखिए कि ऐसा कौन सा बर्तन है जिसमें 49 बीज अंकुरित है। पहला बर्तन इसमें 42 है, तो ये तो नहीं होगा। दूसरा बर्तन इसमें 45 है, इसमें भी 49 नहीं है। इसमें देखिए तीसरा बर्तन में 40 से बीज अंकुरित है, इसमें 39 बीज ही अंकुरित है। और पांचवा बर्तन में 48 बीज ही अंकुरित है, यानी कि किसी भी बर्तन में 49 बीज अंकुरित नहीं है, यानी कि आपका ये जो घटना है ये 0 है, ठीक है। एक भी बर्तन में नहीं है यानी कि शून्य है। नंबर ऑफ ई कितना है, 0। तो देखिए प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हैं ई की। ई क्या है, तो एक बर्तन है जिसमें 49 बीज अंकुरित होने की घटना है, इसी की प्रायिकता निकालनी है। तो इसकी प्रायिकता होगी नंबर ऑफ ई बटा number of S. Number of E 0 है और ये 5 है, ठीक है। इसको डिवाइड करेंगे 0, यानी कि प्रायिकता क्या होगी, 0 होगी। अब देखिए सी, इसमें कहता है कि 35 से अधिक बीजों के अंकुरित होने की क्या प्रायिकता है। सी में देखिए, सी में आगे हम मान लेंगे कि माना ई बराबर एक बर्तन में पैंतीस से अधिक बीजों के अंकुरित होने की घटना है। ठीक है, यह मान लिए। तो हम ई का मान निकालते हैं। देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ ई, यहाँ पे देखेंगे कि पहला बर्तन में बयालीस बीज अंकुरित है जो कि पैंतीस से अधिक है, तो इसको लिखेंगे। फर्स्ट हो गया बर्तन, इसमें पैंतीस से अधिक बीज अंकुरित है। फिर यहाँ देखिए दूसरा बर्तन, इसमें देख रहे हैं कि पैंतीस से अधिक बीज अंकुरित है, तो इसको भी लिखेंगे दो नंबर बर्तन। फिर देखिए तीसरी बर्तन, इसमें देख रहे हैं कि पैंतीस से अधिक बीज अंकुरित है, चालीस है, तो इसको भी लिखेंगे। फिर देखिए चौथी बर्तन, इसमें भी पैंतीस से अधिक बीज है और पांचवें बर्तन में भी पैंतीस से अधिक है, यानी कि सभी बर्तन में पैंतीस से अधिक बीज अंकुरित है। तो नंबर ऑफ ई कितना है टोटल, पाँच है, और नंबर ऑफ एस इसका देखिए पाँच है। तो प्रायिकता निकालनी है ई की। ई क्या है, तो एक बर्तन में पैंतीस से अधिक बीजों के अंकुरित होने की घटना है, इसी की प्रायिकता निकालनी है। तो नंबर ऑफ ई बटा number of S, number of E पाँच है और नंबर ऑफ एस भी पाँच है, तो पाँच से पाँच कट गया एक, यानी कि इसकी प्रायिकता एक है। सवाल नंबर डी देखिए, कहता है कम से कम सैंतालीस बीजों के अंकुरित होने की क्या प्रायिकता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कम से कम, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि सैंतालीस होना चाहिए, ठीक है, और उसके बाद अड़तालीस हो उनचास हो चलेगा, लेकिन छियालीस नहीं होना चाहिए। एक बर्तन में छियालीस बीज अंकुरित नहीं होना चाहिए, कम से कम सैंतालीस, कहने का मतलब सैंतालीस हो अड़तालीस हो उनचास हो ये सब चलेगा, लेकिन छियालीस पैंतालीस नहीं चलेगा, ठीक है। ये कह रहा है कि कम से कम सैंतालीस बीजों के अंकुरित होने की क्या प्रायिकता है। तो देखिए इसको भी हम निकालते हैं। सवाल नंबर डी, हम मान लेंगे कि माना ई बराबर एक बर्तन में कम से कम सैंतालीस बीजों के अंकुरित होने की घटना, ठीक है, इस घटना को हम ई मान लिए हैं। तो देखिए नंबर ऑफ ई, देखिए चार्ट में कितना है, देखिए ये चार्ट दिया हुआ है। तो फर्स्ट बर्तन में देख रहे हैं कि बयालीस बीज ही अंकुरित है, तो ये नहीं चलेगा। सवाल कहता है कि कम से कम सैंतालीस होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ देखिए इसमें पैंतालीस है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये होगा कम से कम सैंतालीस, यानी कि सैंतालीस से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। सैंतालीस हो अड़तालीस हो चलेगा, लेकिन सैंतालीस से कम नहीं होना चाहिए। तो पाँचवीं जो बर्तन आप देख रहे हैं, इस बर्तन में अड़तालीस बीज अंकुरित है, यानी कि नंबर ऑफ ई इसमें एक आएगा, ठीक है। ये कितना है, तो एक है। देखिए प्रायिकता निकाल रहे हैं ई की, तो नंबर ऑफ ई बटा number of S, number of E one है, यानी कि एक बर्तन ऐसा है जिसमें कम से कम सैंतालीस बीज अंकुरित है और टोटल बर्तनों की संख्या पाँच है, तो इसकी प्रायिकता हो गई एक बटा पाँच।